Privacy in the digital world. आपने फेसबुक यूज़ करते होंगे या फिर आप कोई और मल्टीमीडिया प्लेटफॉर्म यूज़ करते होंगे, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म यूज़ करते होंगे, तो वहाँ पे प्राइवेसी सेटिंग का ऑप्शन आता है। आप जीमेल यूज़ करते हो तो वहाँ पे भी प्राइवेसी सेटिंग का ऑप्शन आता है। तो वहाँ प्राइवेसी में क्या होता है कि वहाँ पे आपसे पूछता है कि आप कौन सी इन्फॉर्मेशन है जो लोगों के साथ शेयर करना चाहते हो, कौन सी इन्फॉर्मेशन है जो लोगों के साथ शेयर नहीं करना चाहते हो। फेसबुक पर अब तो ये भी ऑप्शन आ गया कि आप अपनी प्रोफाइल सेटिंग भी कर सकते हो कि आपकी प्रोफाइल फोटो कौन देख सकता है, कौन नहीं देख सकता है। तो यही चीज़ क्या है, प्राइवेसी कहलाता है। Privacy is a state in which one is not observed और disturb by other people. तो एक ऐसा सिचुएशन, एक ऐसी कंडीशन जहां पे आप ना ही किसी के द्वारा देखे जा सकते हो, ना ही आपको कोई डिस्टर्ब कर सकता है, तो उस स्टेट को, उस सिचुएशन को क्या कहते हैं, प्राइवेसी कहते हैं। आप अपने आप को एक कमरे में बंद कर लीजिए, ना आपसे कोई बात कर सकता है, ना आपके बारे में कोई जान सकता है कि आप क्या कर रहे हो, तो वही चीज़ क्या कहलाएगी, प्राइवेसी कहलाएगी। Privacy is the ability of an individual और group to keep away themselves from other group और इंडिविजुअल। यानी कि क्या है, प्राइवेसी एक एबिलिटी है जिससे कि आप या फिर कोई ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल किसी दूसरे इंडिविजुअल या फिर ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल से अपने आप को अलग रख सकता है, अपनी इंफॉर्मेशन को उनसे शेयर करने से बचा सकता है। तो that is called privacy. तो आजकल डिजिटल प्लेटफॉर्म पे जो है ये ऑप्शन आपको जो है अलग-अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे ये ऑप्शन आपको मिलता है कि आप किसके साथ अपना डेटा शेयर करना चाहते हो, किसके साथ डेटा शेयर नहीं करना चाहते हो, कौन सी चीज़ें आप बताना चाहते हो, कौन सी चीज़ें नहीं बता सकते हो। जैसे कि आप फेसबुक पे, फेसबुक पे आपको जो है ये पता चल जाता है कि क्या डेट ऑफ बर्थ है, लेकिन जो ईयर होता है वो आप नहीं बताते हो, यानी कि वहाँ पे आपकी एज नहीं पता चल सकती है, या फिर जो है सिर्फ ये पता चलेगा कि हाँ आज आपका बर्थडे है, बाकी आप कब पैदा हुए थे, ईयर क्या था, वो सारी चीज़ें नहीं पता चलती हैं। तो ये चीज़ें प्राइवेसी में आती है। कौन सी फोटो किसके साथ शेयर करनी है, कौन देख सकता है, कौन नहीं देख सकता है। व्हाट्सएप में आप स्टेटस लगाते हो तो किसके, कौन स्टेटस आपका देख सकता है, कौन स्टेटस नहीं देख सकता, ये सब क्या है, प्राइवेसी सेटिंग ही कहलाता है। क्लियर। तो Digital privacy क्या हो गया, digital privacy refers to the protection of an individual's information that is used और created while using the internet on a computer और पर्सनल डिवाइस। यानी कि जब भी आप किसी कंप्यूटर पे, किसी पर्सनल डिवाइस पे इंटरनेट का यूज़ करके कोई भी इंफॉर्मेशन आप उस पर अपना शेयर करते हो, तो उसकी सिक्योरिटी को लेकर, उसकी प्रोटेक्शन को लेकर ही क्या कहलाता है, Digital privacy कहलाता है। यानी कि अब जैसे आपको जीमेल यूज़ करना है, तो जीमेल यूज़ करना है तो आपको वहाँ पे अपना नाम, अपने जो है अलग-अलग डिटेल्स वहाँ पे फिल करनी पड़ती है। तो वो डेटा जो है किसी और के साथ शेयर ना हो, वो डेटा जो है सेफ रहे, सिक्योर रहे, तो वही चीज़ Digital privacy कहलाती है। इसी तरीके से फेसबुक है, तो फेसबुक पे भी आप जो है बहुत सारी डिटेल्स आपको जो अपनी फिल करनी पड़ती है, अपना नंबर हो गया, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे शेयर करते हो, तो वो भी क्या है, वहाँ पे भी आप अपना personal data जो है शेयर कर रहे हो, तो वो भी जो है सिक्योर रहे, सेफ रहे, तो वही चीज़ Digital privacy कहलाती है। आप ऑनलाइन ट्रांजेक्शन्स करते हैं, ठीक है, अमेजोन पे हो गया, फ्लिपकार्ट पे हो गया, तो वहाँ पे आप अपना क्रेडिट कार्ड नंबर डालते हैं, यहाँ तक कि जो कभी-कभी पिन मांगते हैं तो पिन भी डाल देते हैं, ओटीपी डालते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, अगर ये डेटा लीक हो जाए तो फिर आपका जो है काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता है, आपकी प्राइवेसी खतरे में आ सकती है, यानी कि आपकी इन्फॉर्मेशन लीक हो जाएगी तो आपके बारे में सबको पता चल जाएगा और आपकी चीज़ें जो है उसका मिसयूज़ किया जा सकता है। तो that is called digital Privacy. क्लियर? आप, आप देखते होंगे बहुत सारे फ्रॉड होते हैं कि फ़ोटोज़ जो है, वीडियोज़ जो है लीक हो जाती हैं, फ़ोटोज़ जो है चोरी हो जाती हैं, किसी की चेहरा किसी की फ़ोटो में लगा के आप जो है उसको पब्लिश कर देते हैं या फिर जो है वो उसका गलत तरीके से इस्तेमाल होता है। तो ये सब क्या है? ये सब Digital privacy वहाँ पे नहीं हो पा रही है, यानी कि कहीं ना कहीं जो है आपका personal data जो होता है, आपका जो इन्फॉर्मेशन होता है वो लीक हो जा रही है और उसका मिसयूज़ किया जा रहा है। तो ये सब ना हो पाए इसीलिए डिजिटल, Digital privacy पे फोकस किया जाता है। आप देखते होंगे कि जीमेल पे आजकल टू, टू ऑथेंटिकेशन प्रोसेस आ गया है, फेसबुक पे भी टू वे ऑथेंटिकेशन है, यानी कि अगर आपको जीमेल लॉगिन करना है कहीं पे तो एक तो आपके मोबाइल पे ओटीपी आएगा, दूसरा तरीका जो है आप पासवर्ड फिल करेंगे, तो टू वे हो गया। क्लियर? तो जैसे ही मतलब कि दो बार जो है आप सिक्योरिटी चेक किया जा रहा है जिससे कि आपका डेटा कहीं और मिसयूज़ ना हो सके। तो Digital privacy को और ज़्यादा इंप्रूव करने के लिए क्यों होता है Digital privacy फोकस क्यों किया जाता है? जिससे कि आप बेटर कंट्रोल कर सके अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे, and individual should be able to choose what space within their personal domain can be accessed by other and to control the manner, scope and timing of its exposure. यानी कि यहाँ पे आपको ये Digital privacy जो है आपको ये, आ, जो है सपोर्ट करता है इस चीज़ में कि आप चूज कर सको कि आपकी कौन सी इन्फॉर्मेशन है जो दूसरे देख सकते हैं, कब देख सकते हैं और किस टाइमिंग पे देख सकते हो, कितना देख सकते हैं। ये सारी चीज़ें आपके हाथ में जब आ जाती है तो वो चीज़ Digital privacy कहलाती है। क्लियर? आपने देखा होगा कि बहुत बार वेबसाइट यूज़ करते हैं आप, तो वहाँ पे आता है कि वी यूज़ कुकीज़। तो कुकीज़ क्या करता है, वो आपके इन्फॉर्मेशन को, आपकी एक्टिविटी को ट्रैक करता है कि आप उनकी वेबसाइट पे क्या सर्च कर रहे हो, कौन सा कीवर्ड यूज़ कर रहे हो, सारी चीज़ों को वो क्या करता है, ट्रैक करता है। तो वो भी क्या है, एक तरीके का कहीं ना कहीं प्राइवेसी इशू है, लेकिन वो आपसे बताता है कि कुकीज़ यूज़ किया जा रहा है और यहाँ पे आपका जो है ट्रैक किया जाएगा। अब वो आपके ऊपर है कि आप वहाँ पे यूज़ करना चाहते हो या फिर आप उस वेबसाइट को क्लोज करके कहीं और जो है दूसरी वेबसाइट पे जाना चाहते हो। तो Digital privacy कहने का मतलब है कि आपकी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन होती है, आपका जो कंटेंट होता है, आप किसके साथ शेयर करना चाहते हो, किसके साथ शेयर नहीं करना चाहते हो, कितना शेयर करना चाहते हो, कब शेयर करना चाहते हो, ये सारी चीज़ें आपके कंट्रोल में रहे, तो दैट इज़ Digital privacy, जिससे कि आपका जो इन्फॉर्मेशन है वो लीक ना हो, कोई उसका मिसयूज़ ना कर सके। क्लियर? तो Digital privacy के कुछ प्रिंसिपल्स हैं जिससे कि आप जो है Digital privacy को इंप्रूव कर सकते हैं। तो जैसे डेटा मिनिमाइजेशन, डेटा मिनिमाइजेशन कहने का मतलब है कि जो भी डिफरेंट Social Media प्लेटफॉर्म है या फिर जो भी वेबसाइट्स होती हैं वो कम से कम डेटा जो है कस्टमर से लें, यानी कि आपसे जब कम से कम डेटा लेंगे तो आपका जो डेटा है वो अगर लीक भी होता है तो कम से कम डेटा ही लीक होगा, जिससे उसका कोई मिसयूज़ ना हो पाए। क्लियर? देन है ट्रांसपेरेंसी, यानी कि आपका डेटा क्या लिया जा रहा है, कहाँ यूज़ किया जा रहा है, उसको सही तरीके से यूज़ किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा, उसके बाद वो डेटा डिस्पोज हो रहा है, डिलीट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये सारी चीज़ों पे जो है वहाँ पे ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए। एक्यूरेसी, यानी कि डेटा एक्यूरेट हो, आपका डेटा आप ही का हो। देन सिक्योरिटी, यानी कि सिक्योर हो, कोई उसका मिसयूज़ ना कर सके या फिर कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अगर वो डेटा कलेक्ट करे तो वो उस डेटा का कोई भी मिसयूज़ ना करे। तो ये जो है Digital privacy को लेकर कुछ प्रिंसिपल्स हैं। तो Digital privacy में ही बहुत सारी कॉम्प्लेक्सिटीज़ हैं, यानी कि प्राइवेसी इशू को लेकर बहुत सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से प्राइवेसी खतरे में आ जाती है, प्राइवेसी नहीं रह जाती है। जैसे कि प्रोलिफरेटिंग डिवाइसेज, यानी कि आज के टाइम पे क्या हो गया है कि आप मोबाइल भी यूज़ करें तो वहाँ पे भी अपनी इन्फॉर्मेशन रखते हो, आप स्मार्ट वॉच लगा रहे हो वहाँ पे भी अपनी इन्फॉर्मेशन रखते हो, लैपटॉप डेस्कटॉप यूज़ कर रहे हो वहाँ पे भी अपनी इन्फॉर्मेशन शेयर कर लेते हो, यानी कि आप जो है मल्टीपल डिवाइसेस में आप लॉगिन करके रखे हो। तो इससे क्या होता है कि बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि आपकी इन्फॉर्मेशन कहीं से भी लीक हो जाए, क्योंकि आप हर जगह मैनेज नहीं कर पाते हैं। वॉच, स्मार्ट वॉच में भी मैनेज करें, मोबाइल में भी मैनेज करें, लैपटॉप में भी मैनेज करें, डेस्कटॉप में भी मैनेज करें, कॉलेज में जा रहे हैं, फिर साइबर कैफ़े में जा रहे हैं, वहाँ पर मैनेज करें, किसी दोस्त का अपने डिवाइस यूज़ कर लिया, उसमें लॉगिन कर लिया तो वहाँ पर मैनेज किया, तो ये ये जो है कहीं ना कहीं प्राइवेसी इशू को लेकर जो है यहाँ पे खतरा रहता है। इंक्रीजिंग मेंटेनेंस कॉस्ट, यानी कि आज के टाइम पे हर चीज़ें ऑनलाइन है, हर चीज़ ऑनलाइन है, तो सबको मैनेज करना, सारी चीज़ों को जो है सही तरीके से मॉनिटर करने में जो कॉस्ट आता है उसका भी जो है यहाँ पे इशू है एक तरीके से कि जिसकी वजह से प्राइवेसी खतरे में आ जाता है। जैसे कि अभी एंटीवायरस होता है, एंटीवायरस जो है वो आपको हेल्प करता है डिफरेंट डिफरेंट वायरस से बचाने के लिए, जो कि आपका डेटा मिसयूज़ कर सकते हैं या फिर करप्ट कर सकते हैं आपके डेटा को। लेकिन क्या है, वो एंटीवायरस कॉस्टली होता है, उसको जो है लोग परचेज नहीं करते हैं, नॉर्मली लोग ऐसे यूज़ करते रहते हैं। No visibility of to all data, यानी कि लोकेशन क्या है डेटा का, नेचर क्या है, क्या सेंसिटिविटी है डेटा का, इस पर कोई विजिबिलिटी है ही नहीं, यानी कि कोई भी ट्रैकिंग नहीं है कि वो डेटा कहाँ जा रहा है, कैसे यूज़ किया जा रहा है, उस पर कोई भी इंफॉर्मेशन हमारे पास नहीं होती है। ये भी कॉम्प्लेक्सिटी है प्राइवेसी इशू का। Ever increasing scale of data, यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो इंक्रीजिंग स्केल है वो बढ़ता चला जा रहा है डेटा का, यानी कि पहले जो है आप देखते होंगे कि फेसबुक पे कुछ ही लोग अवेलेबल थे, आज जो है लाखों करोड़ों लोग फेसबुक चलाते हैं, तो वहाँ पे बहुत सारा डेटा अवेलेबल है। यूट्यूब पे करोड़ों वीडियोज़ अवेलेबल है, या फिर किसी और वेबसाइट पे चलिए बहुत सारा डेटा अवेलेबल है, तो उनको मैनेज करना कहीं ना कहीं जो है यहाँ पे प्रॉब्लम की बात आ जाती है। तो इतने सारे डेटा को मैनेज करना, उनको उनकी प्राइवेसी को मॉनिटर करना जो है वहाँ पे प्रॉब्लम आती है। अनऑथराइज सेकेंडरी यूज़, यानी कि उस डेटा का जो भी डेटा जो है शेयर किया जा रहा है, ऑनलाइन अवेलेबल है, उसका जो अनऑथराइज यूज़ किया जा रहा है उसको भी मॉनिटर करने में यहाँ पे इशूज़ आते हैं, क्योंकि क्या पता कौन यूज़ कर रहा है, कहाँ पे यूज़ कर रहा है, कैसे यूज़ कर रहा है, तो वो भी जो है मॉनिटर हो नहीं पाता है। तो इस वजह से जो है कहीं ना कहीं ये भी प्राइवेसी इशूज़ में एक कॉम्प्लेक्सिटी आती है। नेक्स्ट टॉपिक है gdpr। gdpr यानी कि जनरल डेटा प्रोटेक्शन रेगुलेशन। ये क्या है, एक तरीके का गाइडलाइंस है किसके ऊपर कि पर्सनल इन्फॉर्मेशन को कैसे कलेक्ट करना है, कैसे प्रोसेस करना है। ये यूरोपियन यूनियन में जो लोग रह रहे हैं वहाँ पे एप्लीकेबल होता है। तो gdpr यानी general data protection regulation is a legal framework that set guidelines for the collection and processing of personal information from individuals who live in the European Union. तो यूरोपियन यूनियन में जो भी इंडिविजुअल्स रह रहे हैं उनसे डेटा कैसे, पर्सनल इन्फॉर्मेशन कैसे कलेक्ट करना है, कैसे उसको प्रोसेस करना है, उस पर ऊपर जो है एक गाइडलाइन बनाई गई है, उसको क्या कहते हैं, gdpr यानी कि general data protection regulation. The regulation applies regardless of where website are based, यानी कि यहाँ पे ये नहीं है कि यूरोपियन यूनियन में ही आपका वेबसाइट है तो फिर आप जो है आप पे ऊपर एप्लीकेबल होगा, नहीं, आपका वेबसाइट कहीं पे भी अगर कहीं से भी हो, चाहे इंडिया का वेबसाइट हो, चाहे अमेरिका का वेबसाइट हो, चाहे कहीं और का वेबसाइट हो, अगर वो यूरोपियन यूनियन के इंडिविजुअल यूज़ कर रहे हैं, उनसे आप डेटा ले रहे हो तो आप पे एप्लीकेबल होगा। It must be headed by all sites that attract European visitor, यानी कि ये सभी पे लगेगा। क्लियर, जो अट्रैक्ट करता है यूरोपियन विजिटर्स को, even if they don't specifically market goods और services to EU residents, यानी ईयू रेजिडेंट्स के लिए आप जो है मार्केट गुड्स और सर्विसेज की मार्केटिंग करते हो चाहे ना करते हो, आपके ऊपर एप्लीकेबल होगा अगर आप यूरोपियन यूनियन के विजिटर्स को अट्रैक्ट करते हैं तो। तो ये जो है 2016 में gdpr जो है अडॉप्ट किया गया था ईयू द्वारा और उसके बाद फिर मई 2018 से ये इफेक्टिव हुआ। क्लियर। तो gdpr sets out seven principle for the lawful processing of personal data. तो gdpr में सेवन प्रिंसिपल्स जो है वो सेट किए गए थे जिससे कि एक लॉफुल प्रोसेसिंग किया जा सके personal data का। Processing include the collection, organisation, structuring, storage, alteration, consultation, use, communication, combination, restriction, eraser और डिस्ट्रक्शन ऑफ personal data. तो ये जो प्रोसेसिंग है यानी कि जो gdpr guidelines है उसमें जो प्रोसेसिंग होती है personal data की, उसमें ये सारी चीज़ों को इंक्लूड किया जाता है। चाहे आप कलेक्ट कर रहे हो, चाहे ऑर्गेनाइज कर रहे हो, चाहे उसको स्ट्रक्चरिंग कर रहे हो, उसको स्टोर कर रहे हो, अल्टर कर रहे हो, कंसल्टेशन ले रहे हो, यूज़ कर रहे हो, कम्युनिकेट कर रहे हो, कॉम्बिनेशन दे रहे हो, कर रहे हो, रेस्ट्रिक्शन लगा रहे हो, इरेज कर रहे हो या फिर डिस्ट्रक्ट कर रहे हो personal data को, तो उन सब पे जो है ये gdpr guidelines वहाँ पे एप्लीकेबल होती हैं। तो सेवन प्रिंसिपल्स कौन कौन से हैं? सबसे पहले प्रिंसिपल है लॉफुलनेस, फेयरनेस एंड ट्रांसपेरेंसी, यानी कि जो भी आप डेटा यूज़ कर रहे हो वो लॉ के अकॉर्डिंग हो, फेयरनेस हो यानी सही डेटा हो और ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए डेटा में। पर्पज़ लिमिटेशन, यानी कि यहाँ पे ये नहीं कि कुछ भी आप जो है डेटा कलेक्ट किए चले जाए, जो पर्पज़ है उसी के अकॉर्डिंग आप डेटा जो है वहाँ पे कलेक्ट करोगे। डेटा मिनिमाइजेशन, कम से कम डेटा जो है आपको इन्फॉर्मेशन लेनी है यूरोपियन यूनियन के जो इंडिविजुअल्स हैं उनसे कम से कम डेटा जो है यूटिलाइज करना है। एक्यूरेसी यानी कि एक्यूरेट डेटा जो है आपको रखना है। स्टोरेज लिमिटेशन यानी कि यहाँ पे क्या होता है कि टाइम पीरियड फिक्स कर दिया जाता है कि आपको छः महीने के लिए, एक साल के लिए आपका डेटा स्टोर किया जाएगा, उसके बाद डिलीट कर जाएगा। तो स्टोरेज लिमिटेशन होनी चाहिए कि कितना डेटा आप जो है स्टोर कर सकते हो, कितने दिनों तक स्टोर कर सकते हो। इंटीग्रिटी एंड कॉन्फिडेंशियलिटी यानी कि सिक्योरिटी की बात हो रही है यहाँ पे, तो सिक्योरिटी भी होनी चाहिए, नहीं कि आपके पास आपका हमारा डेटा चला गया और आप उसको सिक्योर नहीं करके रखे हो, आपका डेटा कोई और चुरा के लेके चला गया आपके यहाँ से, तो वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। अकाउंटेबिलिटी यानी कि अगर डेटा का कोई मिसयूज होता है तो वो अकाउंटेबिलिटी वेबसाइट ऑनर की होगी, जिसने personal data कलेक्ट किया है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। तो ये सेवन प्रिंसिपल्स हैं gdpr में जहाँ पे प्रोसेसिंग ऑफ personal data के ऊपर एप्लीकेबल होता है यूरोपियन यूनियन के लोगों पर। यानी कि अगर कोई भी वेबसाइट चाहे कहीं का भी हो वो यूरोपियन यूनियन के इंडिविजुअल को अट्रैक्ट करता है, उनसे पर्सनल इन्फॉर्मेशन लेता है, तो उसकी डेटा प्रोसेसिंग पर ये गाइडलाइंस एप्लीकेबल होती हैं। नेक्स्ट टॉपिक है personal data. Personal data क्या होता है? ये टर्म से ही क्लियर है कि आपसे रिलेटेड डेटा जो होता है वो personal data कहलाता है। The gdpr defines personal data as any information relating to an identified और अनआइडेंटिफाइबल नेचुरल पर्सन, यानी कि किसी भी नेचुरल पर्सन को आ, से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन होती है वो चीज़ क्या कहलाती है, personal data कहलाती है। This cover any information that could lead to direct और indirect identification of a living individual, यानी कि कोई सा भी इंफॉर्मेशन जिससे किसी को आइडेंटिफाई किया जा सके वो personal data है। या वो आपका फेस रिकॉग्निशन हो सकता है, वो आपका थंब इंप्रेशन हो सकता है, क्लियर, वो आपका नाम हो सकता है, पोस्टल ईमेल एड्रेस हो सकता है, टेलीफोन नंबर हो सकता है, driving licence, bank account, credit card, passport, social security numbers, कुछ भी हो सकता है जिससे कि आपको आइडेंटिफाई किया जा सके, तो वो आपका जो है क्या होगा, वो personal data होगा। It it also includes under certain circumstances identifier such as biometric data, web cookies, mobile devices, IDs, other factor specific to physical, psychological, genetic, mental, economic, culture and social identity. यानी कि कोई भी फैक्टर जिससे आपको आइडेंटिफाई किया जा सके, चाहे वो आपका बायोमेट्रिक डेटा हो, चाहे आपका वेब कुकीज़ डेटा हो, चाहे आपके मोबाइल डिवाइसेस के आईडीज़ हो, जिनसे आपको आइडेंटिफाई किया जा सके, वो क्या कहलाता है, वो आपका personal data कहलाता है। जैसे कि ईमेल आईडी, आपकी ईमेल आईडी है वो भी personal data है, क्योंकि उस ईमेल आईडी से आपको आइडेंटिफाई किया जा सकता है। आपका टेलीफोन नंबर आपको आसानी से आइडेंटिफाई किया जा सकता है, क्रेडिट कार्ड नंबर आपको आइडेंटिफाई किया जा सकता है। तो कोई भी ऐसा इन्फॉर्मेशन, कोई भी ऐसी डिटेल जिससे कि किसी भी नेचुरल पर्सन को आइडेंटिफाई किया जा सके, वो उसका personal data कहलाता है। क्लियर? तो personal data क्लियर हो चुका होगा। तो इंपॉर्टेंस क्या है personal data का? तो सबसे पहली चीज़, helps in identification of the individual, individual को आइडेंटिफिकेशन में हेल्प करता है। Helps in verification of the individual, किसी को किसी इंडिविजुअल की वेरीफाई करना है कि हाँ वो वही पर्सन है, तो उसमें जो है ये personal data इन्फॉर्म जो है हेल्प करता है। To avail any online और ऑफलाइन सर्विसेज, कोई भी आपको ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन सर्विसेज चाहिए तो उसमें जो है आपको personal data का रिक्वायरमेंट होता है, क्योंकि आपके personal data, डेटा से ही तो पता चलेगा कि जैसे अब आपने ऑनलाइन कोई, अ, परचेज किया फ्लिपकार्ट पे, अमेजोन पे, तो जब तक आप अपना ईमेल आईडी, अपना मोबाइल नंबर, अपना नाम, अपना एड्रेस नहीं दोगे, आपके घर पे प्रोडक्ट डिलीवर कैसे होगा? तो कोई भी ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन सर्विसेज अगर आप यूज़ करते हो तो उसके लिए आपको जो है personal data देना पड़ता है। तो ये अलग-अलग इंपॉर्टेंस होते हैं personal data का। So in digital privacy it is necessary to ensure that persons rights and freedoms are not being violated, यानी कि जो भी पर्सन्स के राइट हैं, जो भी उसके जो, अ, फ्रीडम है वो वायलेट ना हो Digital privacy में, इस पर फोकस किया जाता है। Wish you all the best, keep watching.